यहाँ पर बैठ करके संपूर्ण सृष्टि के पालन की पूरी जिम्मेदारी निभाते हैं। अलकनंदा के किनारे प्रस्तावित है 120 करोड़ रुपए के रिवर फ्रंट बनाने की योजना है, जिस पर कार्य शुरू हो गया है। इसके अलावा प्रथम चरण का जो कार्य यहाँ पर विकास का हो रहा है, उन प्रथम चरण के कार्यों को लगभग पूरा किया जा रहा है। दूसरे चरण के लिए भी कार्य शुरू हो रहा है और उसके लिए न धन की कमी हो, न काम करने के लिए लोगों में सुस्ती हो, इसके लिए प्रधानमंत्री लगातार जो है अपनी नजर बनाए रखते हैं। सर्व कल्याण के लिए माना जाता है कि भगवान जाने जाते हैं, badrinath जाने जाते हैं लोक कल्याण की जिस भावना से और मनुष्य के तमाम सारे दुखों का अंत करने के लिए उनके प्रति अगर श्रद्धा है तो निश्चित रूप से उसके दुख भी कम होते हैं, उसके जीवन की प्रत्याशाएं बढ़ती हैं, उसके जीवन के तमाम सारे जो परेशानियां होती हैं वो कम होती हैं, संतति का विकास होता है, प्रवाहमान रहती है संतति नहीं, और यही संतति आगे चल करके देश और राष्ट्र समाज के लिए कार्य करती रहती है। सनातनी व्यवस्था के मूल में यह है कि लोगों में नैतिक आधार जो है मजबूत होना चाहिए। नैतिक आधार और चरित्र तभी आ सकता है जब वो अपने तमाम सारे धार्मिक उपबंधों से बंधे रहें, तमाम हमारे देवी देवता पुराण जो हमारे ग्रंथ हैं उनका ज्ञान प्राप्त करते रहें, तो निश्चित रूप से जो है वह एक नैतिक और सजग व्यक्ति के रूप में निर्मित होते हैं और कहीं न कहीं उससे समाज भी बेहतर बनता है, राष्ट्र भी बढ़िया बनता है। और यही चेतना जागृत करने के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi का लगातार प्रयास रहता है। आज यहाँ badrinath dham में हैं, यहाँ के उत्तराखंड के मुख्यमंत्री भी मौजूद हैं और निश्चित रूप से ये लहराता हुआ झंडा जब आंखों में दिखाई देता है तो बहुत ही सुखद होता है। ऐसा लगता है कि हमारी यह पताका हिमालय के ऊपर जो फहरा रही है वह हमें कितना सुख देती है, इससे हमारा कितना लगाव है, हमारी आध्यात्मिक चेतना का यह किस तरह से प्रतिनिधित्व करता है, ये सारे चिंतन निश्चित रूप से मन में आते हैं। मंदिर परिसर में प्रधानमंत्री Narendra Modi मौजूद हैं। अब थोड़ी ही देर बाद वो पूजन के लिए भी पहुंचेंगे गर्भगृह में। हम आपको उस दृश्य को भी दिखाएंगे, लेकिन अभी लगातार जो badrinath के अगल बगल के जगहें हैं, किस तरह से बहुत खूबसूरत दृश्य, किस तरह से पहाड़ों के बीच में, पहाड़ों की गोद में badrinath का यह मंदिर है, निश्चित रूप से ये बहुत ही नयनाभिराम दृश्य है और इस दृश्य को कैद करने के लिए लोग बहुत दूर दूर से चल के आते हैं।